Hello friends, welcome back to my YouTube channel Nisha tips and tricks में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ फिर से बहुत ही यूज़फुल टिप्स एंड ट्रिक्स। तो फ्रेंड्स, अगर चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। यहाँ पर फ्रेंड्स, पहली टिप है इस छोटे से पर्स को लेकर के, जो कि आप सभी के घर पर ये ज्वेलरी पर्स होता ही है। तो फ्रेंड्स, अक्सर ऐसा होता है जब भी हम मार्केट को इतना बड़ा बैग लेकर के जाते हैं सब्ज़ी वगैरह लेने के लिए, तो अक्सर फ्रेंड्स हमें पैसे जो है निकालने की और रखने की बहुत दिक्कत होती है और फ्रेंड्स ऐसे में हमारे पैसे जो है चोरी भी बहुत जल्दी हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, उस सिचुएशन में आपको इस तरीके का एक छोटा ज्वेलरी पर्स जो है यहाँ पर जो है सिक्योर कर लेना है और उसके बाद में आप मार्केट जाइएगा और सामान को परचेज़ करिएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ से जो है बहुत कम चांसेस होते हैं कि आपका पर्स वगैरह कोई चोरी हो। तो इस तरीके से आप छोटा सा भी कोई भी पर्स आप इस तरीके से इसमें अपने बैग में लगा लीजिएगा और अपने जो भी सब्जी लेने के लिए छोटे पैसे होते हैं तो उनको इस तरीके से रखिएगा और इस टिप को ज़रूर से फॉलो करिएगा। टिप अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। बढ़ते हैं फ्रेंड्स अपने नेक्स्ट टिप की ओर। जैसे कि फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं इस टाइम संतरों का बहुत ही अच्छा सा मौसम चल रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बिल्कुल अनोखा तरीका संतरे को कट करने का, छीलने का। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमें जो है कट करना है, बहुत हल्के हाथों से हमें यहाँ नाइफ़ चलाना है जिससे कि सिर्फ छिलका ही हमारा यहाँ से साफ़ हो। तो फ्रेंड्स छिलके को हमने इस तरीके से कट कर लिया है बीच में नींबू की तरह। और उसके बाद फ्रेंड्स इस तरीके से आप चम्मच लीजिएगा और चम्मच से इसको गोल गोल घुमाइएगा। इससे बहुत ही आसानी से एक कैप टाइप से हमारा जो है संतरा छिल जाएगा और बहुत आसानी से ये ओपन हो जाएगा। इस तरीके से फ्रेंड्स बच्चे भी बहुत ही आसानी से छील सकते हैं। फ्रेंड्स सिर्फ आपको ध्यान यही रखना है कि हमें नाइफ़ से जो कट लगाना है वो बहुत ही हल्के हाथों से लगाना है, जिससे कि हमारे संतरा ज़्यादा तेज़ी से नहीं कटो। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स मैंने दोनों पार्ट्स को निकाल लिया है और बहुत आसानी से हमारा जो है संतरा छिल करके जो है निकल चुका है। और फ्रेंड्स चाकू को हमें हल्के से चलाना है, जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ इसका निशान जो है संतरे में लग चुका है। तो आपको बहुत हल्का लगाना है जिससे कि सिर्फ छिलका ही कट हो। तो फ्रेंड्स ऐसे ही टिप्स देखने के लिए वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। बढ़ते हैं फ्रेंड्स अपने नेक्स्ट टिप की ओर। जैसे कि फ्रेंड्स अक्सर ऐसा होता है कि हम लोग बाहर चले जाते हैं, बच्चे वगैरह घर पर रहते हैं, उनको जो है आटा लगाने में काफ़ी टाइम लगता है, उनको नहीं आटा लगाना है तो आता है, या बुज़ुर्ग वगैरह होते हैं तो उनको आटा लगाने में दिक्कत होती है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप मिक्सी में जो है बहुत आसानी से आटा लगा सकते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ फ्रेंड्स, हमें आटा ले लेना है। आप अपने अकॉर्डिंग थोड़ा सा ज़्यादा या कम आटा कर सकते हैं और इसमें हमें बहुत थोड़ा सा पानी डालना है। फ्रेंड्स दो बार में हमें इसको लगाना है। तो शुरू में कोशिश करिएगा बहुत थोड़ा पानी इसमें ऐड करिएगा और उसके बाद मिक्सी को चलाइएगा। बहुत एक दो से चार सेकंड के लिए मिक्सी चलाइएगा और उसके बाद में फ्रेंड्स फिर थोड़ा सा आप देख लीजिएगा निकाल करके कि कैसा हमारा आटा हो चुका है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये अभी थोड़ा सा सख्त सा दिख रहा है तो इसमें हम बहुत हल्का सा पानी फिर से ऐड करेंगे और उसके बाद फिर से हम चार पाँच सेकंड के लिए मिक्सी को चलाएंगे और फिर से देखेंगे खोल करके कि हमारा आटा कितना लग चुका है। तो यहाँ पर देख सकते फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से हमारा इसमें जो है आटा लग चुका है और इसको बहुत फ्रेंड्स आसानी से हमें जो है निकाल लेना है। फ्रेंड, जो भी बच्चे लोग हैं, जो भी जेंट्स लोग हैं, जो भी जो है बुज़ुर्ग लोग हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा मेहनत नहीं कर सकते हैं आटा लगाने में या उनको नहीं आता है, तो उनके लिए बहुत ही स्पेशल टिप्स है। या जो बच्चे हॉस्टल वगैरह में या बाहर रह कर के पढ़ते हैं और उनको आटा लगाना नहीं आता है, तो फ्रेंड्स इस टिप का फॉलो, इस टिप का ज़रूर से फॉलो कर सकते हैं वो। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हम बहुत आसानी से इसको इसमें से निकाल लेंगे और हल्के हल्के हाथों से ही इस तरीके से हम इस आटे को लगा लेंगे। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हमें बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी और मिक्सी में हम बहुत आसानी से आटा लगा सकते हैं और रोटी आप घर पर बना सकते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर फ्रेंड्स हमें इस आटे को 10 से 15 मिनट के लिए पानी लगा करके रख देना है और एक प्लेट में हमें इसको इस तरीके से लगा करके रख देना है और उसके बाद में अच्छे से हम रोटियां बना करके जो है रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टिप की ओर। जैसे कि फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने लिया है स्केल, जो कि बच्चों को काफ़ी यूज़ में आता है और काफ़ी टाइम यूज़ होने के बाद जो भी इसके ऊपर फ्रेंड्स जो है मार्किंग की गई होती है तो वो सब धीरे धीरे निकल जाती है और ये स्केल जो है यूज़लेस हो जाता है। तो इसके लिए यहाँ पर हम एक छोटा सा टिप्स जो है शेयर करने वाले हैं। आपको ले लेना है फ्रेंड्स सेलो टेप। आपके पास में जो भी सेलो टेप हो आप उसका यूज़ कर सकते हैं और इस तरीके से फ्रेंड्स इसको जो है हमें सेलो टेप से कवर कर देना है। जी हाँ फ्रेंड्स, आपके पास अगर बड़ा सेलो टेप नहीं है तो आप छोटे से भी कर सकते हैं और बहुत ही सिक्योरली, बहुत ही जो है हल्के हाथों से हमें इसको लेमिनेशन टाइप से हमें जो है इसको सिक्योर कर देना है बहुत अच्छे से, जिससे कि फ्रेंड्स ये हमारा स्केल सालों साल चलेगा और इसकी मार्किंग भी बिल्कुल भी जो है इधर से उधर नहीं होगी। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप करके और अपने जो है बच्चों को दीजिएगा तो उनको भी बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि ये काफ़ी लॉन्ग टाइम रहेगा और बहुत ही अच्छा सा ये टिप्स है। बिल्कुल भी इसकी मार्किंग नहीं जाएगी। एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा और ट्राई करके ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा कि आपको कौन सी टिप्स सबसे ज़्यादा अच्छी लगी है। और फ्रेंड्स आप किस जगह से इस वीडियो को देख रहे हैं फ्रेंड्स, इस चीज़ को ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा, ताकि हमें मोटिवेशनल मोटिवेट हो कि हमारी वीडियो इतनी लोगों तक इतनी दूर तक जाती है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप छोटे-छोटे जो है जुगाड़ करके अपने घर के कामों को लॉन्ग टाइम, घर के सामानों को लॉन्ग टाइम जो है यूज़ कर सकते हैं। और फ्रेंड्स बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टिप की ओर।
यहाँ पर फ्रेंड्स मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जैसे कि फ्रेंड्स इस टाइम गर्मियों का मौसम आ चुका है और ऐसे मौसम में जो है जब भी बच्चे शूज़ शूज़ और सॉक्स वगैरह पहनते हैं तो काफ़ी बैड स्मेल जो है उन बच्चों के सॉक्स से और जो है पैरों से आती है। तो उसके लिए यहाँ पर आप फ्रेंड्स कोई भी टेलकम पाउडर या कोई भी पाउडर का आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, जो भी पाउडर आप घर पर यूज़ करते हैं, बहुत हल्के हाथों से हल्का हल्का पाउडर हमें लगा लेना है फ्रेंड दोनों पैरों पर। और उसके बाद फ्रेंड्स आप सॉक्स पहना करके शूज़ पहना दीजिएगा बच्चों को। तो फ्रेंड्स जब भी बच्चे स्कूल वगैरह से आएँगे या कहीं पर भी शूज़ पहन करके जाएँगे तो बिल्कुल भी आपके बच्चों के पैरों से बैड स्मेल नहीं आएगी और ना ही सॉक्स से बैड स्मेल आएगी। और फ्रेंड्स एकदम फ्रेश बच्चे रहेंगे और शूज़ भी एकदम फ्रेश रहेंगे। तो इस ट्रिक को जो है इस गर्मियों ज़रूर से ट्राई करना और ट्राई करके ज़रूर मेरे को बताना कि आपको ये टिप्स कैसी लगी। इस तरीके से आप सारी गर्मी जो है अपने बच्चों के सॉक्स और शूज़ को बैड स्मेल से बचा सकते हैं। बहुत ही अच्छा सा टिप्स है। आप को आज अगर ये टिप्स अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में ज़रूर से शेयर करिएगा। बढ़ते हैं फ्रेंड्स अपने नेक्स्ट टिप की ओर। जैसे कि फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने लिया है नारियल का झाड़ू, जो कि फ्रेंड्स अक्सर सभी कर घर पे होता है, जो कि जहाँ पर हार्ड वाटर वगैरह होता है तो वहाँ पर हम इस झाड़ू का ज़रूर से यूज़ करते हैं सफाई करने के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देख सकते हैं कि ये बहुत ज़्यादा जो है तेज़ होता है और जो कि जब भी हम इसको यूज़ करते हैं तो हमारे हाथों में जो है इसके निशान लग जाते हैं, चोट वगैरह लग जाती है, ब्लड निकलने लग जाता है। तो उससे बचने के लिए यहाँ पर फ्रेंड्स हमें ले लेना है एक ओल्ड सॉक्स, उसका यूज़ हम यहाँ पर इसको इस तरीके से पहना देंगे। तो फ्रेंड्स जब भी हम झाड़ू का यूज़ करेंगे, जब भी हमें सफाई वगैरह करनी होगी तो ये बिल्कुल भी हमारे हाथों पर नहीं लगेगा और फ्रेंड्स इससे हमारे कोई भी हमारे हाथों में नुकसान नहीं होगा। तो ये भी बहुत अच्छी सी एक टिप्स है, इसको भी आप ज़रूर से फॉलो करिएगा और बहुत ही यूज़फुल सी टिप्स है। ऐसी टिप्स देखने के लिए हमें ज़रूर से जो है सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारे चैनल को। बढ़ते हैं फ्रेंड्स अपने नेक्स्ट टिप की ओर। जैसे कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं अक्सर मेहमान वगैरह आते हैं, हम भी जब भी बिस्किट का पैकेट वगैरह खोलते हैं तो उसके बाद में फ्रेंड्स कुछ बिस्किट ज़रूर से बचे जाते हैं और उनको हम जब भी रखते हैं तो वे सील जाते हैं, जो वे जो है एकदम कुरकुरे नहीं रहते हैं। कुछ टाइम के बाद में वो थोड़ा गीले गीले से लगने लगते हैं, जिससे कि बच्चे बिल्कुल भी उनको नहीं खाते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमें ले लेना है एक एयर टाइट कंटेनर और उसमें हमें सभी बिस्किट को डाल देना है। जी हाँ फ्रेंड, जो भी आपके घर पर बिस्किट हो उनको इसी तरीके से एक एयर टाइट कंटेनर में रख देना है और उसमें हमें डाल देने हैं चावल। फ्रेंड्स यहाँ पर आप चावल कोई भी यूज़ कर सकते हैं और इस तरीके से इसको रख दीजिएगा, ये बिल्कुल भी नहीं सीलेंगे। टिप्स अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक।